आज हम क्या पढ़ेंगे राजु एंड मीना तो यह मीना है ये राजु एंड टीचर और उनका टैरेट तो देखते हैं यह क्या है लिट्ल बॉई इसके स्टमइक में क्या हो रहा है dard होरा है ठीक है क्योंकि यह गुड फूड नहीं लेता है इसके पेट में क्या चले गए है कीड़े कीड़े को क्या कहते है स्टमक स्टमक में क्या हो रहा है इसके दर्द हो रहा है फिर देखो ऐसे कीड़े होते हैं जो पेट में चले जाते हैं जिससे की हमारा पेट दर्द होता है फिर देखो पेट में कीड़े कैसे जाते हैं यह बोई है ये गाल्ड है तो इसके यह चैक कर रहे हैं तो किडे उसमें टांसफर हो रहे जुए तो गंदी जिगाए यहन्हों तच कर रखा है नीचे पेरों में कुछ पैन नहीं रखा ह। इस वज़े से क्योय और यह क्या काओ यह कहा का बोबर को क्या करते हैं डंग जो इसने डंक्त चछुआ है तो इसके हाथ में कीड़े हां गए हैं लग गये हैं तो यह गंदी जीओं को च् overcome ज़ूरे हैं तो इसके कीड़े हाथ में हम लग रहे हैं जिसकी वज़े से ये बिमार हो जाती है फिर ये किस के पास जाते हैं डॉक्टर के पास डॉक्टरोंने टेबलेट देते हैं कीडे मारने की ये मम्मी पापा के साथ हाया है ये टेबलेट लेने के लिए डॉक्टर के पास कीडे मारने की टेबलेट लेने के लिए फिर हमें साफ सफाई कैसे रखनी चीए जैसे ये आलू है इनको क्या कर रही है वोश कर रही है किसे वोटर से पानी से वोश कर रही है और मीना जो है वो पानी ले रही है इससे इससे लेगी फिर गिलास में डालेगी और ये वोश रूम जा रहा है तो हमें वोश रूम कहां जाना चीए टोइलेट में ठीक है फिर और क्या क्या सफाई रखनी चीए हैंड वोश करना चीए साबुन से ठीक है फिर हैंड वोश साबुन से कर रहा है देखो मीना अपने बाई के हाथ दूला रही है हैंड वोश कर मीणा कि जो कि मैंने आपको बताई तो बच्छे कीड़ों के बारे में जान लेते हैं, जिससे वो बिमार नहीं होते हैं, ठीक है, ये सब उसी के बारे में हैं, ये कीड़े हैं, जो पेट में जाते हैं, तो उस सब के बारे में हैं, ये टैप वरम है, जो सरीर के हिस्से में चले जाते हैं, और बहुत सारे अंडे देते हैं, जिसकी वज़ में ज्यादा पाई जाती है समस्या तो ये थी मीना की कहानी है